ओम सिरी गनिशाइनमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 28 अगस्त रविवार के रासी फल के बारे में कीह दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पकोन जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चड़ी दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए रविवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आप के लिए आज पोजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो जीवन साती से आज आपको शहुग प्राप्त हो सकता है परन्तु उसके लिए संबंध मदुर बनाए रखना बहतर रहेगा व्यवसायक दरश्टी से आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की संभावना बन रही है इसलिए यदि आप कार्य व्यवसाय से जुड काम्याबी प्राप्त होने की संभावना बन रही है साती साथ आपको नोकरी बदलने में भी काफी लाब मिल सकता है और आपके केरियर के लिए यह परिवर्तन काफी अच्छा सिद्ध होगा दूसरी और विध्यार्तियों को भी उच्छ सिक्षा प्राप्त करने के अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं जिससे उनकी लंबे समय से प्रतिक्षित उच्छ सिक्षा की कामना पूरी हो सकती है ज्यादोस्तों कारे छेतर से जुड़े लोगों को भी आने वाले समय में पदुन्नती के रास्ते खुलेंगे और आपको ने ने विचार आएंगे जिन्हें अपना कर आप कार्य इस्थल पर भी अच्छा प्रदसन कर पाएंगे आप अचल संपत्ति प्राप्ति के लिए भी निवीष कर सकते हैं तो आपको लाब प्रद हो सकता है कामकाज से समबंदित किसी मित्र से भी समबंद अच्छे हो सकते हैं ज्यादोस्तों आज का दिन प्लास में वातावर्ण रहेगा, सुब समाचार मिलने से तथा प्रवास होने के कारण मन काफी प्रफुलित रहेगा, मित्रों से सैयोग मिल सकता है, यदि आप घर परिवार के साथ किसी कार्य को करने का प्रतन करते हैं, तो वह भी आज सफल हो सकता है, जिससे आप कमन बहु कार्य व्यवशाय को नई दिसा दे सकते हैं या आप किसी तरह का कोई निवेस करने का मन बना रहे हैं तो भी आप कर सकते हैं जिससे आपको काम या भी अच्छी प्राप्त हो सकती हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तों कुछ ल अन्य पहलू उपर अधिक समय देने के कारण अपने परिवार को अधिक समय नहीं दे पाएंगे जिसकी कमी आपके परीजनों को खलीगी। प्रवंदन के प्रती काफी सचेत रहेंगे फिर भी आपके खर्च और बचत के बीच उतार चड़ाव की इस्तिती बनी रह सकती है। योग और सुक को लेकर सस्पेंस हो सकता है। दोस्तो आज आप कहीं गूमने फिरने के लिए ओफर कर सकते हैं तब ही आपके प्रेम जीवन में विरत्दी होगी और प्यार के साथ साथ हर तरह के सैयोग की संभावना उत्पन हो सकती है। एक दूसरे के कामकाज को लेकर भी आज सहयोग हो सकता है। जया दोस्तो आज आप अपने प्रेम जीवन का पूर्ण रूप से आनंद लेंगे और अपने प्रेतम को स्पेसल फील करेंगे। इससे आपके प्रेम जीवन में मधूरता और बढ़ेगी और एक दूसरे के प्रती आकरशन की भी व्रत्दी होगी। जया दोस्तो प्रेम संबंदों को लेकर आज इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं परन्तु आप अपने प्रेमी प्रेमिका के उपर पूर्ण विस्वास रखते हुए एक दूसरे के साथ समय बिताने का आज प्रेतन करें। साथ साथ यदि आप किसी को प्यार करते हैं और उसे पता ही नहीं तो ऐसे में एक दूसरे को समझना और एक दूसरे को समझाना आवशक है। यदि आप पहले से ही किसी को प्यार करते हैं तो आप उनको प्रपोज कर सकते हैं। आज का दिन आपके लिए बहुती लकी सावित होने वाला है। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवेसाय केरियर कैसा रहने वाला है। दोस्तो आज ग्रहों की इस्तिती आपके अनुकूल रहने से आर्थिक लाब और नौकरी में तरक्की के योग बन रहे हैं। कारो बार आज अच्छा चलेगा और कारों में आज आपको अच्छी सपलता मिलने से धन लाब केश दिती रहेगी विध्यारतियों के लिए वे समय आज का काफी अच्छा रहेगा दोस्तो साती सात आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो आपके लिए भविस्ते में आगे चलकर काफी लाबदाएक साबित होगा या दोस्तो धन के लेंदेन के लिए भी आज का समय आपके लिए बहुती अच्छा साबित होने वाला है दोस्तो कारेच्छेत्र में आपके अनुकूल वाता वरन रहेगा हाला कि कारेभार की भी अधिकता रहेगी लेकिन कारों में सपलता मिलने से धनलाब की भी काफी अच्छी स्थिती रहेगी नौक्री में भी तरक्की के योग आपके लिए बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको अपने स्वास्थ का भी विशेश रूप से ध्यान रखना होगा क्योंकि अत्यादिक सोचने और चिंताओं के कारण आपका स्वास्थ बिगड़ सकता है साथ साथ पेट से संबंदित समस्याएं अधिक परिशान आपको कर सकती है इसलिए आज आप नेगटिव विचारों से दूर रहें सोचने समझने में आप समय अपना व्यर्थ ना करें और साथ साथ अपने खान पान पर भी आज आप विशेश रूप से ध्यान दें साथ साथ दोस्तों अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्थ रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश फुपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत रहोने के बाद बाजार से तीन जहडू खरीद कर लाएं जै दोस्तो इसके बाद आप इन तीनों जहडूों को आसपास के किशीभी मंदिर में चुपचाप रख आएं और मनीमन भगवान शुरदेव का इसमरण आप करते रहें जै दोस्तो साती सात जहडू रखते समय आपको एक बात का यह भी ध्यान रखना है कि जब भी आप जहडू रखें तब आपको कोई देखें ना जै दोस्तो ऐसा करने से आपको सुब फलो की प्राप्ती होंगी जो भी आपके घर में धन संबंदित परिशानिया हैं समस्त परिशानियों कांत होगा आपके घर में धन वैबब और यसमें वरद्धी होगी जा दोस्तो आप इस फपय को अवश्य करें तब आपको अवश्य ही लाब प्राप्तफोगा दोस्तो भगवान शुरय देव का असनवाद आपको प्राप्त हो सक्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै शुरय देव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद